जोधा अफुर्वाई इतिहासिक दावा नहीं करता है इसका उद्देश किसी भी समुदाय की भावनाओं को ठेश पहुचाना नहीं है जंग तक्रीबन फते हो चुकी है भाईजान वजिमुराद जिस तरह से आप इस जंग में लड़े वाकिक अबिले तारीफ है आपकी पहली जंग है और आप ते जुर्बेकार भी नहीं है फिर भी जिस तरह से लड़े माशाला वाह तारीफ के लिए शुक्रिया आदाब शाशा, आदाब शहजादे साहिवान, शाब दुल्लाख को गरिफतार कर लिया गया है और बहुत जल लिए उसे शहिंशा के सामने पेश किया जाना है वह बहुत खूब बहुत खूब मुबालक हो, आखिर हमने जंग फतेह कर लिग पते आपको पहली जंग बहुत बहुत मुबारक हो आपको भी शेहिंशा युद हम जीत चुके हैं हमने बदक्षा के शाह को बंदी बना लिया है कहें तो उन्हें आपके सामने पेश किया जाए इनके बेडियां खोल दीजाए इनके बंदन खोल दिये जाए किया हुआ जंग फटाए करके भी डर गए आप अगर खौफ होता तो आपको इस तरह साथ नहीं करवाते बल्के बीजिए वक्त आपका सर काट कर फैक देते अब हम चाहेंगे कि आप हमारी बात को और से सुनें हमें आपके समीन आपकी सल्तनत आपसे लगान कुछ भी नहीं चाहिए हम बस चाहते हैं कि शाहरां के खिलाफ महीं में आप हमारा साथ ने और हम अगर ऐसा करने से इंकार कर दें तो सब जानते हैं कि हमें आमन और चैन पसंद है लेकिन अगर सुरत पढ़े तो हमसे बेरहम और संदल कोई नहीं है इस दुनिया में अब यहां तो आपके सामने दोस्ति और मन का रास्ता है या फिर मौत का तो आपक्ट शाह हैं हम अमीद करेंगे कि आपका है एक फैसला आपकी आवाम अपची सल्टनत के हाग में हो और बहतर हो का कि तला हला आपका फैसला है आपकी जान के आख में हो आपको जवाब मिलेगा लेकिन ऐसे नहीं दीवाने खास में सब की मौजूदकी में जो था बेगम हमसे बहुत बड़ी भूल होगे सलीमा बेगम अम्मी जान से हमें प्रश्न पूछने ही नहीं चाहिए थे आप जानती है कि अम्मी जान हम जानते हैं जो था बेगम शहन्षा की मा और पतनी के बीच में मतभेध है और अम ये कदाप ही नहीं चाहेंगे सलीमा बेगम बिल्कुल भी नहीं चाहेंगे यह होना या ना होना आपके हाथ में नहीं है जो था बेगम और हमारी मानिये तो हमारी राय यही है कि जैसा हो रहा उसे वैसे ही होने दीजिए आपका इस सवाल करना वाजिब है आप मलिकाय हिंद है शहन्षा के गैर मोचूदके में आपका फर्ज और हग बनता है इस सवाल उठाना और अगर आप अपना फर्ज निभा रही है तो हमें नहीं लगता कि आप कुछ गलग कर रही है परन्तु दिवाने खास में बिल्कुल जोधा बेगम ना केवल आपके बलकी बहुत सारे लोगों के जहन में इस सवाल उठ रहा है वो सब इस सवाल का जवाब अमीजान से जानना चाहते हैं और मरियम मकानी को इसका जवाब देना होगा आप मलिकाए हिंध हैं जोधा बेगम क्योंकि शेहन शाय यहाँ पर नहीं है तो पूरे आवाम की इस मुगल सल्तनत की जिम्मेदारी आपके कंधों पर है जोधा बेगम परन्तु भरे दर्बार में सब के सामने अमीजान से प्रश्न कैसे कर सकते हैं हम सलीमा बेगम बड़ी आसानी से बस भोल जाएए कि वो आपकी सास है शेहन शाय की अमीजान है ये सोचे कि आपके सामने जो इनसान खड़ा है वो इस सल्तनत का एक आम सा बाशन्दा है परन्तु ऐसा करने से हमारे और अमीजान की संबंधों में दुरिया नहीं आ जाएगी आएंगी जोधा बेगम हम ये अच्छे से जानते हैं लेकिन इनसाफ करने वाले को मुश्किलात का सामना करना पड़ता ही है जोधा बेगम इसलिए मजबूत बनिये जोधा बेगम आप मलिकाए हिंद हैं आप इनसाफ के उस दो रहे पर खड़ी हैं तो आपको इन मुश्किलात का खत्रा उठाना पड़ेगा और हम दुआ करते हैं खुदा से कि आप हमेशा योही इनसाफ की राह पर बनी रहें गब रही है मजब जोधा बेगम हम आपके साथ है एक बात बता तुम्हें क्या लगता है हुश्या क्या कल जोधा बेगम दिवाने खास में मर्यम मकानी के कहर से बच पाएंगी कल किसका पलड़ा भारी होगा मर्यम उस जमानी का की मर्यम मकानी का जोधा बेगम खुश्यार भी है और समझदार भी वो कुछ नहों कुछ रास्ता निकाल लेंगे इब इन हडड़ी की निगोड़ी सवान एक दिन खाल के चवाएगी मेरी काभू में ही नहीं रहती है जाओ वहां से मिठाई की तश्तरी लेकर आओ अब इसे खाओ जी हुजूर खाकसार आपके तस्तरी से कैसे हमने कहाँ खाओ शाब बाश हो श्यार जानते हो हमने तुम्हें मिठाई खाने के लिए क्यों कहा ताकि कभी कबार तुम अपने मूँ से कुछ मीठा भी बोल लिया करो जो हमें पसंदा है हमारी किसमत में यही है आप कुछ सोचती है हमारी सुवान को छो टाववादी है आपको तमाचा ही मानना है तो आप कह दीजिएगा जाल हाजिर है होश्यार तुम्हारी यही अदाना हमें बेहत पसंद है तुम हमेशा हमारी मार खाने के लिए तयार ही होते हो लेकिन अब अब सर्फ खुदा से दुआ करो कि कल दिवाने खास में जो भी हो वो हमारे हक में हो दुआ करो कि कल जोधा बेकम ने जो ताज हमसे छीना था वो ताज कांटों का ताज बन जा है दूआ करना कि कल दिवाने खास में जो भी हो उससे हमारे चेहवे पर मुस्कुराहट आए और हां एक और चीज की दूआ करना कि कल जोधा बेगम बात को संभाल लाने क्योंकि अगर ऐसा हुआ न तो अपना गाल तयार लखना पता है हर हाल में आपकी ये तालिक हमारे ही गाल पर पड़ेगी क्या करें हमकावा क्या निड़नेले कैसे अम्मी जान के विरुथ को ही सुनवा ही करें पहले ही वो हमसे रूठी हुई है यदि हमने एक अदम उठाया तो वो और नाराज हो जाएंगे हमसे एक और अम्मी जान के साथ हमारी संबंथ तो दूसरी और मलीका है हिंद का कर्तव प्या क्या करें कौन सा मार्क अपनाएं हम काना क्या निड़नेले महाभारत में भी पांडवों के साथ ऐसी हुआ तनाकाना उनके अपने ही असत्य का साथ दे रहे थे तभी पांडवों को कौर्वों के विरुद युद्ध करना पड़ा था नियाय और धर्म सबसे बड़ा होता है यदि शेहन्शा हमारे स्थान पर होते तो अब अश्य नियाय का हिस साथ देते कई बार नियाय के सामने संबंधों का मोल नहीं होता है कर दोड़ा होता है अपने बेटी को हो सके दो क्षमा करना में जान पर हमें आपके विरुथ सुनवाई करनी ही होगी यह हमारी भी परिक्षा की घड़ी होगी परन तो आप हमारी और आगरा की बिल्कुल भी चिंता मत कीजेगा हम सब कुछ संभाल लेंगे अमें यहीं उमीद है अपसे यह बहुत बड़ी गलती कर दिये जोधा बेगम ने मर्यम मकानी को और भी जादा नाराज कर दिया उन्होंने हाँ अब तो मर्यम मकानी से उनके रिष्टे सुधरने की उम्मीद भी खतम हो गई है पात्षाही बेगम आपकी क्या राय है हमें लगता है कि बहुत जल्ब मुगल सल्तनत में जोधा बेगम के दिन ढलने वाले हैं आप गलत समझती हैं रुकैया बेगम जोधा बेगम कोई दिन नहीं है जो ढल जाए वो आफताब है जो हमेशा रोशन रहता है और दूसरों को रोशनी देता है इजाज़त दीजिए खुदा हाफिस होश यार मलिक हिंज जोधा वेगम तश्रीफ ला रही है अब मलिका हिंद पर मुश्किलात का सहलाब तूटने वाला है होश यार मरियम मकानी हमीदा बेगम बदा रही है मलिका हिंद अगर आपकी आग्या हो तो आज की कारेवाइश शूब की जाए पेगम साहिबाब मरियम मकानी ने फर्याद किया है कि उन्हें दिवाने खास में कुछ कहना अग्या है और इसी तक को हाजर नाजर रखकर हम उन सवालों के जवाब देना चाहते हैं जो मलिका हिंद ने हमसे किया सिर्फ उनके ही नहीं कईयों के दिमाग में ये सवाल उठ रहे होंगे जब शेहनशाद जलाल अद्दीन मुहमद अकपर शाह एरान से जंग कर रहे हैं तो क्यों हम उनके एल्चियों से मिलने गए क्यों हमने शाह एरान को ये जंग रोकने के बाबत खत लिखा और इसी लिए हम बता देना चाहते हैं कि हमने ऐसा क्यों किया हमने ऐसा किया क्योंकि हम वाकि इस जंग को खत्म कर देना चाहते हैं क्योंकि इस जंग में ना सिर्फ सेक्रों हजारों मासुमों की जान जाएगी, बलकि शाह एरान के साथ हमारे बरसों के रिष्टे भी खतम हो जाएगी. हम उस जंग को रोकना चाहते हैं जिस जंग को मर्यम उस जमानी बहुत पहले रोक सकती थी. लेकिन आपने ऐसा नहीं किया, क्योंकि एन वक्त पर आपने अपना मज़भ बदलने से इंकार कर दिया, हम वो कोशिश कर रहे हैं मलका-ए-हिंद जो आपको करनी चाहिए थी. इस जंग को रोकने की कोशिश, शेहनशाह शाह इरान को अपना दुश्मन मानते हैं, आपकी वज़े से. लेकिन हम उन्हें अपना मददगार मानते हैं, क्योंकि जरूरत पढ़ने पर उन्होंने हमारी और मुगल सल्तनत की मदद की. अगर एहसान मंद होना गुना है, अगर रिष्टों को निभाना गुना है, तो हाँ, हमसे गुना हुआ है. अगर अपनी आवाम की अपने कुन्बे की फिकर करना गलत है, तो हम गुनेगार हैं. दीजिए हमें सजा मलिकाए हिंद, आपको अब मुकरर करना है कि हमारी सजा क्या है. बोलिए मलिकाए हिंद, क्या फैसला है आपका? आपने हमसे सवाल किया था और हमने सब के बीच आपको जवाब दिया है. अकर हम खलत है तो सजा तजवीज कीजिए हमारे लिए मलिका हिंद अमीजान आप रुक जाये मलिका हिंद मर्या मकानी होने के नाते हमें जो सरी लगा वो हमने किया लेकिन आप बताएए मर्या मुझ्जमानी होने के नाते आपने क्या किया अपनी सल्तनत के लिए बताएए क्या किया अपने अपनी अवाम के लिए आप की जित के आगे क्या उन सिपाईयों की जान की कोई कदर नहीं वो भी किसी के वालत है, किसी के बेटे है, किसी के शोहर है, आप के लिए उनकी कोई कीमत नहीं है, आप इस जंग को रोक सकती थी, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया, क्यों, क्या इस सवाल का जवाब है आपके पास, आप क्या हमें जवाब देंगी, आप तो सलीन को भी सदा मिल बेगंगी जोधा बेगम, आपकी वज़ेसे अवाम भुखतेगी आपकी वज़ेसे ये सजा, तो हमें भी सजा भुकतने दीजिए, दीजिए हमें सजा, दीजिए मलिकाहिं हमें सजा दीजिए अम्मी जान! अम्मी जान! अम्मी जान! अम्मी जान! कोई अकीबास आएवेगा बुलाओ! अम्मी जान आके खुल गया? अम्मी जान!